तो क्या हालचाल है भाई लोगों, आज तुम्हारा भाई लेकर आया है एक नया वीडियो, ठीक है। और आज आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं हिस्ट्री के बारे में, ठीक है। तो हिस्ट्री के बारे में हम क्या पढ़ने वाले हैं वो उस वीडियो को शुरू करने से पहले सबसे पहले मैं आपको एक सरप्राइज, एक चीज़ बता देता हूँ कि इस वीडियो के एंड में आपके लिए एक सरप्राइज़ वेट कर रहा है। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, ठीक है, जिससे आपको एंड में सब उस सरप्राइज़ के बारे में चीज़ें पता चलें, ठीक है। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले इस चैप्टर के बारे में बता देता हूँ। आज का जो अपना चैप्टर है वो चैप्टर नंबर वन और what where how and when, मतलब इस चैप्टर का जो नाम है वो है what where how and when, मतलब क्या आ, क्या, कहाँ, कैसे और क्यों, ठीक है, कब, उन सब ये मतलब इन सारे सवालों के जवाब आज को आज आपको इस चैप्टर में मिलने वाले हैं कि अपना जो इतिहास है वो कहाँ से शुरू हुआ है, एग्रीकल्चर कब आया है, लोग कहाँ रहते थे, क्या खाते थे, ठीक है। तो वो सारी चीज़ों के सवालों के जवाब आपको इसमें मिलने वाले हैं। या फिर डेट्स क्यों इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसमें देखो कितने सारे क्वेश्चंस मिलेंगे। वाई पास्ट, अब आप इस बुक का अगर नाम देखो तो यहाँ पर पास्ट नहीं लिखा है, मतलब अगर आप देखते हो तो आर पास्ट होता है, मतलब अगर अगर हम देखें तो आर पास्ट मतलब हमारा इतिहास, लेकिन इस बुक का नाम अगर आप देखते हो तो पास्ट नहीं है, पास्ट है, मतलब एस लगा हुआ है आगे, ठीक है। अब वो एस क्यों लगा हुआ है, क्या हमारा इतिहास सिर्फ एक ही था, ठीक है। अगर एक ही इतिहास था तो पास्ट क्यों लगाया, या फिर बहुत सारा इतिहास था, मतलब एक एक पास्ट खत्म हुआ फिर दूसरा पास्ट स्टार्ट हुआ फिर तीसरा पास्ट, मतलब ये बहुत सारे पार्ट्स में मतलब पास्ट है हमारा, या फिर एक था, ठीक है। इस सवाल का जवाब मिलेगा। या फिर हमें ये जो अपना जो इतिहास है हमें आज की जनरेशन तक इन सब चीज़ों को कैसे याद रखा गया है, या हमें कैसे चीज़ें पता चली हैं कि हमारे पास्ट में था क्या, ठीक है, उन चीज़ों के बारे में पता चलेगा। या फिर डेट्स जो होती हैं, आपको हिस्ट्री में डेट्स देखने को मिलती हैं, वो डेट्स का मतलब क्या है, वो डेट्स क्यों हैं, ठीक है। और ऐसी बहुत सारी चीज़ें कि लोग कहाँ पर रहते थे या क्या खाते थे, ठीक है। एग्रीकल्चर कब से स्टार्ट हुआ है, क्या वो नदियों में रहते थे, पहाड़ों में रहते थे, गुफाओं में रहते थे, या फिर कहीं उनके घर थे, ठीक है, उन चीज़ों के बारे में पता चलेगा। या फिर एग्रीकल्चर कब से स्टार्ट हुआ, तो इन सारे सवालों के जवाब आप आज आपको इस वीडियो में मिलेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अब यहाँ पर इस बुक में अगर आप देखते हो तो सबसे पहले एक रशीदा है, यहाँ पर एक लड़की है रशीदा, ठीक है। अब इसकी रशीदा क्या कर रही थी, रशीदा न्यूज़पेपर पढ़ रही थी और उसके सडन एक चीज़ दिमाग में आई, ठीक है। उसके जैसे वो न्यूज़पेपर पढ़ते पढ़ते एक एक अंडर एक हेडलाइन पर उसकी नज़र गई, ठीक है। उसने उसमें देखा तो वहाँ पर एक लिखा था वन हंड्रेड ईयर्स एगो, ठीक है। तो उसके दिमाग में एक सवाल आया कि वन हंड्रेड ईयर्स एगो मतलब अब एक नॉर्मल ह्यूमन बींग की अगर बात करते हैं तो उसको हो सकता है अपने कल का बीते हुए कल की चीज़ें याद हों, ठीक है। हो सकता है उसको अपने पिछले साल, एक साल की, दो साल की, या मैक्स टू मैक्स पाँच साल, दस साल, ठीक है, मतलब इन शॉर्ट कह सकते हो दस से पाँच साल तक का एक ह्यूमन बीइंग को याद हो सकता है उसकी मेमोरी पावर में। और वो भी इतना याद हो सकता है कि आ, हो सकता है मेरी सिक्स क्लास में मेरी टीचर वो बहुत स्ट्रिक्ट थी, मेरी एट्थ क्लास में बहुत सारी बहुत ज़्यादा पिटाई हुई है, तो बड़ी चीज़ बड़े लेवल पे चीज़ें याद हो सकती हैं। लेकिन क्या ये जो इतनी पुराना इतिहास है, इतने सौ दो सौ साल, हज़ारों साल पहले की चीज़ें, लोगों को कैसे याद है, ठीक है। तो वो उसके दिमाग में एक हमेशा ये, ये एक सवाल उठा कि यस्टरडे की चीज़ें हमें याद हैं, लास्ट ईयर की चीज़ें हमें याद हैं, लेकिन what about long long ago, मतलब बहुत सालों पहले की चीज़ें लोगों को कैसे पता है, ठीक है। तो उसके मन में ये सवाल आया। आई होप आपके मन में भी सवाल यही है और हमारे मेरे मन में भी यही सवाल रहता है कि हम हज़ारों साल पहले की चीज़ें किस तरह से याद रखते हैं और कैसे याद हैं और कैसे हमें पता है, ठीक है। तो सबसे पहले इस वीडियो को शुरू करने से पहले कुछ चीज़ें मैं बता देता हूँ आज अपने अपने हाँ, इसमें क्या-क्या चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। इसमें देखने को मिलेगा कि लोग क्या खाते थे, ठीक है, क्या पहनते थे, कहाँ रहते थे, क्या हंटर्स मतलब वो जो हंटर्स थे वो कहाँ रहते थे, हंटर्स हो गए या फिर जैसे फार्मर्स हो गए, मर्चेंट्स हो गए, क्राफ्ट पर्सन हो गए, आर्टिस्ट, म्यूजिशियन, साइंटिस्ट, ये लोग हो गए, या फिर जो बच्चे थे उसके उस ड्यूरेशन में, उस टाइम पीरियड में वो लोग क्या खेल खेलते थे, कौन सी कहानियाँ सुनते थे, ठीक है, क्या खाते थे या फिर क्या कौन से सॉन्ग सुनते थे। इन सारे सवालों के जवाब आपको मिलने वाले हैं और हम इस चैप्टर में फाइंड करने वाले हैं, ठीक है। अब कुछ और बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं जो कि इस वीडियो को शुरू करने से पहले क्लियर कर देता हूं, क्योंकि हो सकता है आगे आपको प्रॉब्लम हो। देखो यहाँ पर बीसी का मतलब होता है बिफोर क्राइस्ट। बिफोर क्राइस्ट का मतलब यहाँ पर ये है, क्राइस्ट यहाँ पर वो लॉर्ड हैं क्रिश्चियंस के, ठीक है, मतलब जीसस आप मान सकते हो क्रिश्चियन के जो क्राइस्ट थे, जो भगवान थे, उससे पहले उनके उनकी बर्थ से पहले, मतलब बीसी का मतलब आता है अगर बिफोर क्राइस्ट, मतलब बिफोर जब क्रिसमस जो ईसा मसीह या उनके जो लॉर्ड थे, उनके जो जीसस थे, उनकी बर्थ होने से पहले का टाइम पीरियड, ठीक है। तो बीसी का मतलब यहाँ पर ये हो जाता है। और एडी का मतलब आप कहीं ना कहीं यहाँ पर आप सबसे पहले मैं आपको एडी का मतलब ये बताता हूँ कि एडी जो है ना वो स्टैंड करता है लैटिन वर्ड एनो दामिनी से, डोमिनी से, ठीक है, जिसका मतलब होता है लॉर्ड, ठीक है, लॉर्ड मतलब भगवान या फिर जो क्राइस्ट कह सकते हो उनको। और 2012 जो ईयर है ना वो इस तरह से वो किस किस में लिखी गई है, वो लिखी गई है आप एडी 2012, ठीक है। इसका मतलब अगर मैं आपको और एक्सप्लेन करूं तो एडी का मतलब ये भी होता है कि आफ्टर डेथ, आफ्टर डेथ का मतलब जो क्रिश्चियन, जैसे बिफोर क्राइस्ट मतलब क्रिस्ट जो जीसस थे उनके जन्म होने से पहले का टाइम पीरियड, और एडी का मतलब आफ्टर डेथ, मतलब जो क्राइस्ट थे, जो लॉर्ड थे, उनकी डेथ होने के बाद का टाइम पीरियड, ठीक है। तो यहाँ पर इन वर्ड्स का मतलब ये होता है। अब यहाँ पर इन्होंने सीई यूज किया है एडी की जगह पर, ठीक है। एडी मतलब आफ्टर डेथ की जगह इन्होंने यूज किया है सीई। सीई का मतलब होता है कॉमन एरा, ठीक है। और यहाँ पर बीसी यानी बिफोर क्राइस्ट की जगह इन्होंने यूज किया है बीसीई, इसका मतलब होता है बिफोर कॉमन एरा, ठीक है। तो इन इन टर्म्स का जो यूज किया गया है, ठीक है, एक्सप्लेन करने के लिए आप आने वाली वीडियोस में आने वाली स्लाइड्स होंगी उनमें आप, आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पर यह है कि ये अपनी जो भारत देश है ना, भारत देश में इन डेटिंग्स का मतलब जो बीसी हो गया, एडी हो गया या बीसीई या फिर सीई, इन टर्म्स का यूज ना 200 साल पहले भारत में यूज किया गया है। भारत की जो कैलेंडर है या भारत की जो हिस्ट्री है उनमें इन वर्ड्स का जो इंट्रोडक्शन हुआ है वो 200 साल पहले की है, ठीक है। एंड समटाइम्स द लेटर, और यहाँ पर एक लेटर वर्ड बीपी और इंट्रोड्यूस किया है। बीपी का मतलब होता है बिफोर प्रेजेंट, ठीक है। तो ये टर्म्स हैं या फिर ये डेट्स याद रखने का बहुत अच्छा तरीका है, आप इनको याद रखिएगा कि बीसी का मतलब बिफोर क्राइस्ट यानी कि लॉर्ड या फिर जो क्राइस्ट थे उनके जन्म होने से पहले का टाइम पीरियड, ठीक है। तो इस तरह से आप इनको याद रखना। अब एक और क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन ये आता है कि वही मैंने आपसे कहा कि लोग कहाँ रहते थे, क्या वो नदियों के किनारे रहते थे या नदियों के पास आसपास रहते थे या गुफाओं में पहाड़ों पे रहते थे या वो कहीं अपना उनका शेल्टर था, ठीक है। तो इन सारे सवालों के जवाब हमें मिलने वाले हैं। अब आगे बताता हूँ कि इन सारे सवालों के जवाब का आंसर क्या है, ठीक है। आंसर के बारे में आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले आप इस मैप को अगर आप देखते हो तो यहाँ पर मैंने एक नर्मदा नदी को इंट्रोड्यूस किया है, ठीक है। एक सेकेंड गाइज, यहाँ पर आप ये देखिए कि नर्मदा नदी को इंट्रोड्यूस किया और ये नर्मदा नदी अपने इंडिया मैप में इस जगह से ट्रेवल कर रही है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मध्य प्रदेश के आसपास और ये गुजरात से होते हुए मतलब दमन एंड दीव, दादर एंड नागर हवेली, यहाँ से ट्रेवल करते हुए नर्मदा नदी ट्रेवल कर रही है, ठीक है। तो अब नर्मदा नदी का इंट्रोडक्शन क्यों दिया गया है? क्योंकि यहाँ पर इसलिए दिया गया है क्योंकि यहीं पर जो अपने एंशिएंट टाइम पीरियड के जो लोग थे, जो आदिमानव थे, वो नदियों के किनारे रहना उन्होंने स्टार्ट किया था, ठीक है। अब नदियों के किनारे उन्होंने रहना क्यों स्टार्ट किया था, इसके पीछे की कहानी मैं बताता हूँ आपको। यहाँ पर लिखा है people have lived along the banks of this river for several hundred thousand years ago, ठीक है। मतलब उस टाइम पीरियड पे वो लोग कहाँ रहना शुरू कर दिया था, उन्होंने रहना शुरू कर दिया था बैंक्स ऑफ दिस रिवर, ठीक है। मतलब नर्मदा नदी जो थी उसकी किनारे किनारे, मतलब उन्होंने अपने जो रहने की जगह बनाई थी वो नर्मदा नदी के किनारे बाउंड्री पर बनाई थी, ठीक है। और वो क्यों बनाई थी, उसके पीछे का रीजन ये था। अब जैसे कि मान लो आ, उनके पास उस टाइम ये नहीं था कि कोई बर्तन होता था जिसमें वो पानी स्टोर करके रख सकते थे अपने पास, नहीं ना। तो वो क्या करते थे, जानवरों को हंट करते थे, फ्रूट्स खाते थे, पेड़ पौधों से चीज़ें तोड़ के खाते थे, ठीक है, मछलियाँ खाते थे। तो इस तरह से जब वो इन चीज़ों को खाते थे तो उनको प्यास भी लगती थी। अब वो प्यास लगती थी तो अगर मान लो वो नदी से कहीं दूर रहते तो वो वहाँ से पानी लेकर कैसे जाते? तो उन्होंने क्या किया, नदियों के पास ही रहना स्टार्ट कर दिया कि सो that कि अगर वो खाना खाएं और उनको अगर प्यास लगती तो वहीं वो पानी पी के आराम से रह सकें। तो ये एक फैक्ट था, ये एक रीज़न था जो उनको नदियों के पास रहने के पीछे का, ठीक है। अब वहाँ पे जब बात की जाती है कि चलो उनकी फैमिलीज थी, वो लोग रह रहे थे, ठीक है, अब उनको खाने को चीज़ें कैसे मिलती, तो उन हर एक फैमिली में कोई ना कोई हंटर होते थे। हंटर मतलब शिकारी, मतलब उन लोगों को शिकार करना पड़ता था अपने जीवन जी, जीविका जीने के लिए। तो क्या करते थे वो हंटर्स, उनको कहा जाता था यहाँ पर अर्लीस्ट पीपल। अगर आप यहाँ पर देखो, some of the earliest people who lived here were, मतलब अर्लीस्ट पीपल का मतलब यहाँ पर यही है कि अर्लीस्ट पीपल उन्हें कहा गया है जो कि हंट करते थे एनिमल्स को, हंट करते थे मतलब जो बर्ड्स को, अगर मतलब वो पंछियों को या जानवरों को या मछलियों को, ठीक है, हंट करते थे, या जो पेड़ पौधों से फल फ्रूट्स तोड़ कर लाते थे, या फिर जो एक जगह से दूसरी जगह माइग्रेट करते थे अपने खाने की तलाश के लिए, तो उन लोगों को यहाँ पर अर्लीस्ट पीपल कहा गया है। मतलब अब वो लोग क्या करते थे, अर्लीस्ट पीपल क्या थे, वो बहुत स्किल्ड गैदर्स थे, मतलब बहुत अच्छे शिकारी थे, ठीक है। और वो क्या करते थे, वो अपने खाने के लिए इधर से उधर घूमते थे, माइग्रेट करते थे, गैदर करते थे।
They knew about the vast wealth of plants in the surrounding. उनको पेड़ों के बारे में बहुत अच्छी जानकारी थी कि कौन से पेड़ से फल या फ्रूट्स या चीज़ें खानी चाहिए या कौन से नहीं खानी चाहिए, ठीक है। वो क्या करते थे, फॉरेस्ट एंड कलेक्टेड, वहाँ से रूट्स, फ्रूट्स या अदर जो फॉरेस्ट के जो प्रोडक्शंस होते थे उन सब चीज़ों को लाते थे, अपनी फैमिली को फीड करते थे खाने से। तो उन लोगों को अर्लीस्ट पीपल कहा गया है, ठीक है। और वो क्या करते थे, एनिमल्स को भी हंट करते थे। अब आगे चलते हैं, नर्मदा नदी का आपको एक कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा कि मैंने वो क्यों इंट्रोड्यूस किया, क्योंकि स्टार्टिंग में उन लोगों ने नदी के किनारे किनारे अपने घर रहने को बना लिए थे, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने इंट्रोड्यूस किया, इस मैप में अगर आप देखते हो तो यहाँ पर मैंने किरथार हिल्स, सुलेमान हिल्स, विंध्यान रेंज, ठीक है, विंध्या रेंज और गारो हिल्स, ये चार जगह इंट्रोड्यूस की हैं। अब ये चार जगह इंट्रोड्यूस क्यों करी है इसका मैं आपको आंसर बताता हूँ, लेकिन उसके पहले मैं एक चीज़ बता देता हूँ। एक्चुअली ये जो देखो अपन, अपन किसके बारे में पढ़ रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं हिस्ट्री के बारे में। तो हिस्ट्री यानी कि सालों हजारों सालों पहले की बात है। तो उस टाइम तो ऐसा तो नहीं था कि पाकिस्तान या इंडिया का बंटवारा हो गया था, बाउंड्रीज थी, ठीक है, या फिर बांग्लादेश नेपाल इनकी बाउंड्रीज नहीं थी। ये जस्ट एक पूरे एक लैंड था, मतलब एक जमीन थी, जस्ट वहां पर लोग रह रहे थे, अपना जीवन यापन कर रहे थे, हंट करके चीजें, ठीक है। तो ऐसा कोई सेपरेट बाउंड्रीज नहीं थी, या फिर हमें ऐसा नहीं था कि पॉलिटिक्स हो या आर्मी हो या ये सारी चीज़ें नहीं थी, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप देखते हो तो किरथार हिल्स हो गया या सुलेमान हिल्स हो गया, ये कहाँ पर लाई कर रही हैं, ये कर रही हैं पाकिस्तान वाले इलाके में, ठीक है। तो अब आप ये देखो कि सुलेमान एंड किरथार हिल्स का क्या रोल था। सुलेमान का मतलब some of the areas where women and man first began to grow crops such as wheat and barley about 8000 years ago are located here. Suleman Kirthar hills में था कि वहां पर जो आदमी और औरत थे ना, उन्होंने क्या किया, सबसे पहली जो क्रॉप थी वो ग्रो करी थी, ठीक। और वो कौन सी क्रॉप थी, वो थी व्हीट और बेरली, यानी कि 8000 साल पहले की बात है। 8000 साल पहले वहां पर जो लोग रहते थे उन्होंने सबसे पहले जो क्रॉप ग्रो करी थी वो थी व्हीट और बेरली, ठीक है। अब people also began rearing animals like sheep, goat and cattle and lived in the villages. मतलब उस टाइम पहले, उस टाइम जब उन्होंने क्रॉप ग्रो कर ली, फिर उनको क्या हुआ, जानवरों के बारे में पता लगने लगा कि इनको हम पालते हैं। वहां पर लोगों ने जानवरों को पालना शुरू कर दिया था, जैसे भेड़ बकरियां, उनसे उन्होंने जैसे बकरी से दूध मिलता है तो उन्होंने उन चीज़ों का मतलब डिस्कवरी करी कि हाँ भाई हमें इनसे चीज़ें मिलती हैं खाने पीने को, तो उन्होंने जानवरों को पालना शुरू किया बजाय उनको मारने से, ठीक है। तो उस टाइम सुलेमान एंड किरथार हिल्स में ये चीज़ें इंट्रोड्यूस हुई थी कि सबसे पहले वीट क्रॉप ग्रो हुई थी, ठीक है, और वहां पर उन लोगों ने एनिमल्स को पालना शुरू कर दिया था। अब बात करते हैं the Garo hills to the north east and the Vindhyas in the central India. मतलब कि जो गारो हिल्स और विंध्यास, इन दो जगह को क्यों इंट्रोड्यूस किया, इसका मतलब है these were some of the other areas where agriculture developed, the places where rice was first grown are to the north of the Vindhyas. यहाँ पर बताया गया है कि वहाँ मतलब ये ऐसी जगह थी जो गारो हिल्स और विंध्यास थी, जो ऐसी जगह थी जहां पर एग्रीकल्चर काफ़ी डेवलप्ड हो चुका था, मतलब काफ़ी ज़्यादा वहाँ के बारे में लोग खेती करने के बारे में या क्रॉप्स ग्रो करने के बारे में काफ़ी ज़्यादा जान चुके थे। मतलब जो वो एरियाज थे वो काफ़ी ज़्यादा डेवलप्ड हो चुके थे। वहाँ के जो लोग रहते थे, जो गारो हिल्स में रहते थे, जो विंध्यास में रहते थे, वो खेती को लेकर काफ़ी ज़्यादा डेवलप्ड हो चुके थे, ठीक है। एज ए मेंटेलिटी कह सकते हो, या बहुत ज़्यादा स्किल्ड हो गए थे उन चीज़ों में। और क्या करते थे वहां पर इन जो गारो विंध्यास जो जगह है, विंध्यास सेंट्रल इंडिया में, वहां पर सबसे पहले क्या चीज़ ग्रो हुई थी, राइस। तो अगर आपसे सवाल पूछे जाते हैं सबसे पहले वीट कब ग्रो हुआ था अपनी हिस्ट्री के अकॉर्डिंग अगर पूछा जाता है तो 8000 इयर्स एगो ये ग्रो हुआ था सुलेमान एंड किरथार हिल्स में, वीट एंड बेरली, ठीक है। और उन्होंने एनिमल्स को पालना शुरू किया था। लेकिन अगर राइस के बारे में पूछा जाए कि राइस सबसे पहले कहाँ ग्रो हुए थे, तो आप बात करोगे नॉर्थ ऑफ द विंध्यास, मतलब जो नॉर्थ यानी कि जो सेंट्रल इंडिया में विंध्यास जगह है वहां पर सबसे पहले चावल ग्रो हुए थे इस पूरी अर्थ पे, ठीक है। तो याद रखना। फिर आप बात करते हैं नेक्स्ट मैप की। नेक्स्ट मैप में इंट्रोड्यूस किया है कौन सी नदी को, इंदस नदी को और इनकी ट्रिब्यूटरीज को। ट्रिब्यूटरीज क्या होता है? ट्रिब्यूटरीज होता है कि जैसे कोई एक बड़ी नदी, मतलब गंगा हो गया, इंदस हो गया, नर्मदा, कावेरी, ये जो बड़ी बड़ी नदियां हैं इनसे छोटी छोटी आप ये देख सकते हो यहाँ पर कि इंदस रिवर तो ये जा रही है, ठीक है, इंदस रिवर ये पूरी जा रही है, ठीक है, लेकिन इससे ट्रिब्यूटरीज कितनी सारी कनेक्टेड है, मतलब छोटी छोटी नदियां बन जाती हैं इससे, मतलब छोटी छोटी नदियां कह सकते हो, तालाब, मतलब नदियां बन जाती हैं छोटी छोटी, या छोटी छोटी गांव से जो गुजरती हैं फिर जाके एक बड़े डैम में मिल जाती हैं जाके। मतलब अगर जो नदी बह रही है वो अपने अपने रास्ते बना लेती है बीच बीच से अलग अलग से, और वो छोटी छोटी नदियां बन जाती हैं, तो उनको ट्रिब्यूटरीज कहा जाता है, ठीक है। तो इंदस नदी के बारे में यहाँ इंट्रोड्यूस क्यों किया, अब इंदस नदी का आपको राज बताता हूँ। यहाँ पर लिखा है कि अबाउट 4700 ईयर्स एगो, यानी कि 4700 साल पहले, some of the earliest cities flourished on the banks of these rivers. यहाँ पर बताया गया है कि जो ट्रिब्यूटरीज थी या जो इंदस नदी थी, 4700 साल पहले की बात है, वहां पर जो सिटीज थी, मतलब जैसे गांव होते थे छोटे छोटे, उनको मतलब उस टाइम सिटी कहा गया है, लेकिन छोटे छोटे गांव होते थे या जो छोटे छोटे शहर बनना स्टार्ट हुए थे वो काफ़ी ज़्यादा फ्लरिश्ड, मतलब काफ़ी ज़्यादा अच्छे से बन चुके थे, डेवलप हो चुके थे 4700 साल पहले इन नदियों के किनारे, ठीक है। अब लेटर अबाउट, उसके बाद 2500 साल पहले की बात है, cities developed on the banks of the Ganga and its tributaries and along the sea coast. मतलब कि जो सी कोस्ट, मतलब आप कह सकते हो कि इस इलाके में, यहां की बात कर सकते हो, ये सी कोस्ट है ये, ठीक है, ये सी कोस्ट है ये वाला हिस्सा, तो सी कोस्ट हो गए या फिर जो गंगा नदी हो गई या गंगा नदी की जो ट्रिब्यूटरीज हो गई, यानी कि 4700 साल पहले तो वहां पर फ्लरिश्ड हो चुकी थी, मतलब सिटीज जो शहरों का बनने का निर्माण था वो शुरू हो चुका था। लेकिन 2500 साल पहले, मतलब उसके बाद 2500 साल पहले जो सिटीज थी वो अच्छी खासी डेवलप्ड हो चुकी थी। और वो कहाँ डेवलप्ड हो चुकी थी? गंगा नदी के किनारे या फिर उनकी ट्रिब्यूटरीज के आसपास या जो सी कोस्ट हो गया उसके आसपास, ठीक है। तो ये बताया गया।
The earliest city to be developed in India, यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि जो सबसे पहली जो अर्लीस्ट सिटी थी जो डेवलप्ड हो चुकी थी इंडिया की अगर बात करते हैं तो वो हुई थी हड़प्पा इन पंजाब। मतलब पंजाब में एक हड़प्पा नाम की जगह है, वहां पर अर्लीस्ट सिटी जो इंडिया में वो डेवलप्ड हो चुकी थी, लेकिन जो करेंटली वो जगह है वो लाई करती है पाकिस्तान में, क्योंकि उसके बाद अब बहुत सारी चीज़ें हुई हैं, ठीक है। अब पाकिस्तान जब डिवाइड हुआ तो वो जगह किसके हिस्से में चली गई, वो हिस्से में चली गई पाकिस्तान के, ठीक है। तो याद रखना, सबसे अगर आपसे ये पूछे कि सबसे पहली सिटी, अर्लीस्ट जो सिटी थी वो कहाँ पर डेवलप्ड हुई थी इंडिया में, तो आप बात करोगे हड़प्पा इन पंजाब, लेकिन करेंटली वो जगह कहाँ पर लाई करती है, वो लाई कर रही है पाकिस्तान में, ठीक है। अब ये देखो यहाँ पर गंगा की, गंगा की नदी आप देख सकते हो, मैंने आपको इंदस नदी दिखाई, गंगा नदी, इसकी ट्रिब्यूटरीज आप देख सकते हो, सोन नदी हो गई, दामोदर हो गई, हुगली हो गई, कोसी हो गई, गंडक हो गई, ये इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट आपको कुछ कंसेप्ट और बताता हूं। अब यहां पर लिखा है कि in ancient times the area along these rivers to the south of the Ganga, south of the Ganga was known as Magadha, now lying in the state of Bihar. अब आपको बताता हूं, अब आप यहां पर ये देखो, एक सेकेंड गाइस, ओके, ये देखो बिहार अपने इंडिया में कौन से हिस्से में पड़ रहा है, साउथ की तरफ, साउथ क्यों, सॉरी ये गंगा नदी का साउथ आप यहाँ पर देखो, ये देखो ये बिहार है, ठीक है, आप इसको अच्छे से देख लेना। उसके बाद एक सेकेंड, ठीक है, उसके बाद यहाँ पर क्या लिखा है कि इन एंशिएंट टाइम्स, मतलब बहुत समय पहले जब पुराने टाइम पर एरिया अलोंग these rivers, यानी कि जो गंगा नदी थी उसकी साउथ में, गंगा नदी कहाँ पर है, अब आप गंगा नदी भी एक बार देख लो, ये रही गंगा नदी, ठीक है, ये गंगा नदी गई और अपना बिहार कहाँ पर पड़ रहा है, इस हिस्से में बिहार पड़ रहा है, ठीक है। तो ये बिहार है और ये गंगा इससे पास हुई है इस जगह से, बिहार से यूपी से होते हुए। तो इसका साउथ, एक बार मैं इसको मिटा देता हूं, तो आप सबसे पहले ये देखो कि अपना बिहार इस जगह पर पड़ रहा है, ठीक है, गंगा नदी यहां से पास हो रही है। अब इसका साउथ कौन सा होगा, साउथ, नॉर्थ, ईस्ट और वेस्ट, ठीक है, ये हुआ। तो यहां पर कौन सी जगह लाई कर रही है, यहां पर एक जगह का इंट्रोडक्शन दिया है, वो है मगधा। मगधा एक जगह है जो कि कहाँ लाई करती है, स्टेट ऑफ बिहार में, और वो कौन सी, गंगा के साउथ की तरफ। तो अब आप यहां पर इस मैप में देखो, ये देखो, ये अपना बिहार, ठीक है, इसकी तरफ मैंने आपको बताया था, ये अपना साउथ हो गया, ये नॉर्थ हो गया, ये ईस्ट और ये वेस्ट, और यहाँ से अपनी ये गंगा नदी गुजर रही है। तो आप ये देखो मगधा पूरा किसकी तरफ पड़ रहा है, साउथ की तरफ पड़ रहा है, गंगा के साउथ की तरफ।
तो इस मगधा वर्ड को इंट्रोड्यूस किया, मगधा एक जगह थी, ठीक है। Its rural very its rulers were very powerful, मतलब जो मगधा जगह थी बिहार में जो लाई करती थी, वहाँ के जो रूलर्स थे, वहाँ के जो राज करने वाले लोग थे, वो बहुत ज़्यादा पावरफुल थे। और उन्होंने क्या किया था, उन्होंने एक बहुत बड़ा राज ठाट मतलब सेटअप किया था, एक किंगडम सेटअप किया था, ठीक है। और kingdoms were setup in you in setup in other parts of the country as well. मतलब यहाँ पर बात की गई है कि सबसे पहले बताया कि मगधा एक बिहार में ऐसी जगह थी जो एक किंग, वहां पे वहां के जो रूलर्स थे वो बहुत ज्यादा पावरफुल थे और उन्होंने क्या किया, एक किंगडम सेटअप किया और ऐसे ही किंगडम्स ऑल ओवर वर्ल्ड में अलग अलग कंट्रीज में सेटअप हो चुके थे, ठीक है। Throughout people travelled from one part of the subcontinent to another, मतलब इसके बाद लगातार लोग क्या करते थे, एक जगह से दूसरी जगह ट्रेवल करते थे, फ्रॉम मतलब यहाँ पर from one part of the subcontinent to another, ठीक है। The hills are high mountains including the Himalayas, desert, rivers and seas made journeys dangerous at times. यहाँ पर बताया गया कि जब लोग मूव करते थे एक जगह से दूसरी जगह तो उन्हें कितनी सारी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती थी, जैसे कि आ गया hills, high mountains, Himalayas, desert यानी रेगिस्तान, नदियां, समुद्र, ये सारी चीजें क्या करती थी जब लोग मूव करते थे तो उनकी जर्नी को काफी ज्यादा डेंजरस बनाती थी, लेकिन उनको रोक नहीं पाती थी। वो फिर भी इन चीजों से लड़ते गिरते पड़ते अपनी जर्नी, अपनी ट्रैवलिंग पूरी करते थे, ठीक है। So man and women moved in search of livelihood, मतलब यहाँ पर बात की गई वो जीविका जीने के लिए, वो अपनी जिंदगी जीने के लिए एक जगह से दूसरी जगह मूव करते थे और इतनी सारी प्रॉब्लम्स होने पर भी वो उनको फेस करके आगे बढ़ते थे और फिर अपनी जीवन को जीते थे और अच्छे से, ठीक है। As also to escape from natural disasters like floods and droughts. यहाँ पर बताया गया कि इन सब चीज़ों के साथ साथ उनको नेचुरल डिजास्टर्स जो आते थे, जैसे कि बाढ़ हो गई, तूफान हो गया, साइक्लोन हो गया, इन सब चीज़ों को भी वो फेस करते थे, ठीक है। तो sometimes man marched in armies conquering other lands. लेकिन यहाँ पर यह भी बताया गया है कि जैसे कि आ, कोई एक गांव के लोग हो गए, जैसे मान लो मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, कोई एक गांव के लोग हैं, अगर उनके पास कुछ खाने पीने को नहीं है या फिर वो भूखमरी से मर रहे हैं या चीज़ें उनके साथ बुरी हो रही हैं, तो वो मूव करते थे इन सारी प्रॉब्लम्स को फेस करते हुए आगे, और वो एक आर्मी की तरह भी मूव करते थे। और वो दूसरी जगह अगर मूव करते तो अगर वो देखते, जैसे मान लो मैं हूँ, मेरे पास खाने को कुछ नहीं है, ठीक है, तो मैं ऑब्वियसली कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ उल्टा करने की सोचूंगा या फिर आ, किसी घर में चोरी करूंगा या किसी को मार के उसका पैसा छीन के खाऊंगा। तो सेम वो लोग भी यही करते थे। उस टाइम अगर वो मूव करते तो वो क्या करते थे, एक आर्मी की तरह मार्च करते थे और दूसरी जगह को भी कॉन्करर, मतलब वहां पर राज करने की सोचते थे, उन लोगों को नीचा कमजोर बनाकर, ठीक है, कमजोर बनाकर वहां पर लोग राज करने की सोचते थे और वहां के उनका खाना पीना, जेब खर्चा पानी जो भी होता था वो हथियाने की पूरी कोशिश करते थे। Besides merchant travelled with caravans और ships carrying valuable goods from place to place. अब यहाँ पर बात की गई, इसके बाद मर्चेंट्स थे जो यानी कि व्यापारी, व्यापारी क्या करते थे, ट्रैवल करते थे अपनी शिप से, कैरावान से, ठीक है, और जो भी उनका सामान होता था, जो भी उनका खाने पीने का या जो भी उनके गुड्स होते थे, उनको लेके एक जगह से दूसरी जगह मूव करते थे।
ठीक है, तो यहाँ पर किन किन चीजों का इंट्रोडक्शन हुआ कि लोग राजा महाराजा जैसे किंगडम कैसे सेटअप हुआ, ठीक है, छोटे छोटे मतलब वहाँ पे लोग, वहाँ के जो रूलर्स थे बहुत ज़्यादा पावरफुल हुए, उन्होंने अपना एक किंगडम सेटअप किया और इसी तरह से बहुत सारे किंगडम्स अलग अलग कंट्रीज में सेटअप हुए। फिर लोगों ने बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस करी, उनके हिल्स माउंटेन्स या फिर नेचुरल डिजास्टर्स ने उनको रोकना चाहा लेकिन वो नहीं रुके और उनको फेस करते हुए वो आगे बढ़े अपनी ज़िंदगी जीने के लिए, ठीक है। और यहाँ पर मर्चेंट्स की बात करी गई, मर्चेंट्स अपने शिप्स में गुड्स को लेकर एक दूसरी जगह ट्रैवल करते थे और जो छोटी छोटी आर्मीज होती थी वो एक आर्मीज के थ्रू ट्रैवल करके दूसरे लैंड्स को कॉन्कर करते थे, वहां पर राज करते थे। तो हर एक चीज को इंट्रोडक्शन दिया है यहाँ पर। अब आप देखो and religious teachers walked from villages. अब यहाँ पर टीचर्स की बात करेगी, मतलब जो धार्मिक शिक्षक थे, ठीक है, वो क्या करते थे, वो विलेज टू विलेज और टाउन टू टाउन वॉक करते हुए जाते थे, stopping to offer instructions and advice on the way. मतलब उनको रोकने के लिए या उनको एडवाइस करने के लिए या उनको किसी चीज का इंस्ट्रक्शन देने के लिए, ठीक है। Finally some people perhaps travel driven by a spirit of adventure wanting to discover new and exciting places. All these led to the sharing of ideas between people. मतलब और भी ऐसे बहुत सारे लोग थे जो कि एडवेंचर को मतलब एक एक्साइटिंग एडवेंचर जीना चाहते थे, एक बहुत मतलब बहुत सारी चीज़ें एडवेंचर का मतलब आप समझ सकते हो, ठीक है। और वो नई नई चीज़ें डिस्कवर करना चाहते थे, एक्साइटिंग प्लेसेस घूमना चाहते थे और वो उन सब चीज़ों के बारे में आइडिया लोगों के साथ शेयर करते थे, अपनी चीज़ें अपने एक्सपीरियंस को लोगों के बीच अपनी चीज़ों को बताते थे। तो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें बताई गई, किंगडम सेटअप हुआ, वहाँ पे लोगों ने आर्मीज की तरह मूव करके दूसरे लैंड्स पर कॉन्कर भी किया, ठीक है। और अपने जो मर्चेंट्स थे वो अपनी शिप पर सामान लेकर ट्रैवल किए एक जगह से दूसरी जगह, और जो टीचर्स थे, धार्मिक टीचर्स थे वो थे वो गांव गांव से गांव, शहरों से शहर घूमकर अपने इंस्ट्रक्शंस या अपने ज्ञान को लोगों के बीच बांटते थे। या फिर जो ऐसे लोग थे, क्या बोलते हैं, वो नई एक्साइटिंग प्लेसेस को डिस्कवर करते थे या नए ऐसे एडवेंचर्स करके आते थे और वो लोगों के बीच शेयर करते थे, ठीक है। अब आगे चलते हैं, मगधा के बारे में मैंने आपको बताया। ये मगधा की एक और पिक्चर है, आप ये देख सकते हो। इस तरह से ये एक जगह थी राजा महाराजाओं की, ठीक है, यहाँ पर राज करते थे लोग, ठीक है। ये किंगडम टाइप, ये किंगडम था। अब यहाँ पर बात करते हैं why do people travel nowadays. अब करेंटली जो नाउ डेज है, लोग क्यों ट्रैवल करते हैं? Hills, mountains and seas from the natural frontiers of the subcontinent. आपको पता है कि लोग ट्रैवल करते हैं माउंटेन्स घूमने के लिए, समुद्रों को, बीचेस पर जाने के लिए, हिल्स पर जाने के लिए, ठीक है, subcontinent. While it was difficult to cross these frontiers, और बहुत मुश्किल होता है कई बार इन माउंटेन्स को, इन फ्रंटियर्स को क्रॉस करना। Those who wanted could and did scale the mountains. मतलब सीधी सी बात यहाँ पर ये बताएगी कि जो लोग इन चीज़ों को एंजॉय करना चाहते थे, घूमने जाना चाहते थे, एडवेंचर जीना चाहते थे, वो इनको जाते थे, चढ़ते थे, गिरते थे, पर वो इन सब चीज़ों को डिस्कवर करते थे और अपने एडवेंचर एंजॉय करते थे।
ये सारी बाउंड्रीज आप यहाँ पर देख सकते हो इस मैप में। अगर आप देखो तो यहाँ पर बहुत सारे फ्रंटियर्स हैं, बाउंड्रीज हैं, माउंटेन्स हैं जो कि उन्हें रोक रही हैं, ठीक है। These movement of people enriched our culture, tradition. People have shared new ways of carving stone, composing music and even cooking food over several hundred of years. मतलब ये देखो, ये जो घूमना फिरना था ना लोगों का मूवमेंट, मतलब इधर से उधर जाना, एक लैंड से दूसरी जगह, एक देश से दूसरी जगह जाना, ठीक है, तो एक देश से दूसरे देश, मतलब ये जो घूमने फिरने से क्या होता है, घूमने फिरने से चीज़ें होती हैं कि हम दूसरी जगह के कल्चर को जान पाते हैं, वहाँ के खाने के बारे में जान सकते हैं, वहाँ की डिशेज़ के बारे में, वहाँ के म्यूजिक के बारे में, तो इन सब चीज़ों के बारे में हम जानते हैं और फिर हम जब वापस आते हैं तो हम उन चीज़ों को लोगों के बीच शेयर करते हैं और हम खुद से भी उनको अपने अडॉप्ट करते हैं और इंजॉय करते हैं। तो यही होता है घूमने फिरने से, ठीक है। तो यहाँ पर यही यही पूछा गया कि why do people travel nowadays, मतलब लोग क्यों घूमते हैं, घूमने के पीछे उनका बस यही रीज़न होता है कि वो दूसरी जगह जब जाते हैं तो वहाँ की चीज़ों को देखते हैं, नया कुछ सीखते हैं और वो अडॉप्ट भी करते हैं। अब आगे चलते हैं, नेम ऑफ द लैंड। अब यहाँ पर नेम ऑफ द लैंड से यहाँ पर मतलब है कि अपना जो देश है भारत, भारत कह लो या इंडिया, कि अपने जो देश का नाम इंडिया कैसे पड़ा या भारत वर्ड कैसे पड़ा, ठीक है। तो यहाँ पर इंडिया की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर कहा गया है the word India comes from Indus, ठीक है। ये जो इंडिया वर्ड है कहाँ से आया, इंदस नदी से आया, जिसको कहा जाता था संस्कृत में सिंधु, ठीक है। इंदस नदी को संस्कृत में कहा जाता था सिंधु, ठीक है। लेकिन ये जो इंडिया वर्ड आया वो कहाँ से आया, इंदस नदी से। Find Iran and Greece in our atlas. आप यहाँ पर अगर अपने एटलस मैप में देखते हो तो ईरान और ग्रीस एक ऐसी जगह है, वहां से लोग जो ईरानियंस थे और जो ग्रीक्स थे वो क्या हुआ, वो नॉर्थ वेस्ट से अबाउट 2500 साल पहले, यानी कि 2500 साल पहले वो इस जगह पर नॉर्थ वेस्ट की तरफ से आए, ठीक है, इंदस नदी के पास, और वो फैमिलियर हुए किससे, इंदस नदी से, और उन्होंने उस नदी को कहना शुरू कर दिया हिंदोस या इंदोस, ठीक है। और and the land to the east of the river was called India, और जो लैंड था उस नदी के ईस्ट में उनको, उसको उन्होंने इंडिया कहना शुरू कर दिया था। तो सिंपल सी बात, अगर मैं इसको समरी में अगर एक्सप्लेन करता हूँ तो जो ईरानियंस थे और जो ग्रीक्स थे वो 2500 साल पहले की बात है, नॉर्थ वेस्ट से इंदस नदी के पास आए और इंदस नदी से वो फैमिलियर हुए, और जो इंदस नदी के पास ईस्ट साइड जो अपना देश था इंडिया, एक लैंड था, उसको उन्होंने इंडिया कहना स्टार्ट कर दिया। इस तरह से अपने देश का नाम इंडिया पड़ गया, ठीक है। और भारता वर्ड इसलिए, भारत वर्ड इसलिए पड़ा क्योंकि जो नेम भारता था वो क्या होता था, used for a group of people who lived in the north west. ये जो भारता वर्ड है वो यूज किया जाता था नॉर्थ वेस्ट में रहने वाले लोगों के लिए, ठीक है, who are mention in the Rigveda, और उन्होंने मेंशन किया था इस वर्ड को ऋग्वेदा में। The earliest composition in Sanskrit dated about 3500 साल पहले की बात है, और उसके बाद उन्होंने इस देश को भारत देश कहना भी शुरू कर दिया था।
अब बात करते हैं finding out about the past. यहाँ पर मतलब बताया गया है कि अब हम फाइंड करने वाले हैं हमारे पास्ट को, कि हमें पास्ट में चीज़ें कैसे मिली, ठीक है, हमने कहाँ से जानकारी मिली कि हमारे पास्ट में क्या-क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर पहली चीज़ बताई गई है कि हमें बुक्स मिली। बुक्स का मतलब पहले के समय के लोगों ने पत्तों के ऊपर लिख के चीज़ें या फिर उन्होंने किसी भी चीज़ से बांध के बुक्स बनाई होंगी, ठीक है। अब वो बुक्स बनाई हैं तो वो बुक्स हमारे, हम लोगों ने उनको बहुत ज़्यादा प्रोटेक्ट किया, ठीक है। उसको मैन्यूस्क्रिप्ट भी कहा जाता है। यहाँ पर लिखा है बुक के बारे में, read books that were written long ago, बहुत समय पहले वो बुक्स लिखी गई थी और उनको कहा जाता है मैन्यूस्क्रिप्ट। क्यों मैन्यूस्क्रिप्ट क्यों कहा जाता है? क्योंकि वो हाथ से लिखी गई हैं, they were written by hand, ठीक है। और ये वर्ड मैन्यूस्क्रिप्ट कहाँ से आया? लैटिन वर्ड है मनु, जिसका मतलब हाथों से लिखा गया। These were usually written on palm leaf. एक पाम लीफ होती है जिसके ऊपर इनको लिखा जाता है, ठीक है। ये जो बुक्स के पेजेस हैं ना वो पाम लीव्स हैं, ठीक है। और on the specially prepared bark of the tree known as birch, ठीक है। स्पेशली अगर उनको प्रिपेयर किया जाता है, जो बार्क होती है, बर्च एक पेड़ है, ठीक है, एक ट्री है जो कि बर्च नाम से जाना जाता है, और वो कहाँ पर ग्रो होता है? वो ग्रो होता है हिमालय साइड में, ठीक है। और तो इस तरह से इनको मैन्यूस्क्रिप्ट कहा जाता है। अब over the years many manuscripts, अब कहा गया है कि बहुत मतलब जो इतने ड्यूरेशन रहा है, सालों साल की कहानी, ठीक है, इस ड्यूरेशन में बहुत सारी ऐसी मैन्यूस्क्रिप्ट हैं जो कि कीड़ों के द्वारा डिस्ट्रॉय हो गई हैं, ठीक है, ख़त्म हो गई हैं, खा ली गई, eaten away by insects, some were destroyed, but बहुत सारी ऐसी थी जो मैन्यूस्क्रिप्ट बच गई, जो कि प्रिजर्व करके रखी गई हैं, कहाँ पर? टेम्पल्स में, मॉनेस्ट्रीज में, ठीक है, म्यूजियम्स में, मतलब टेम्पल्स में इनको बचा के रखा गया है। और ये कौन-कौन से किस किस टॉपिक पर बुक्स हैं? ये बुक्स हैं रिलीजियस बिलीफ यानी कि धार्मिक के ऊपर, ठीक है, और उनकी प्रैक्टिसेस के ऊपर, राजा महाराजाओं की कहानियाँ, the lives of kings, medicine and science के ऊपर, ठीक है, यानी कि दवाइयों के ऊपर या साइंस के ऊपर, इन सब चीज़ों के ऊपर इन बुक्स में लिखा गया है। Besides there were epic poems, यानी कि इसके अलावा पोएम्स हो गई, बच्चों के खेल हो गए, इन सब चीज़ों के ऊपर भी बुक्स देखने को मिली। Many of these were written in Sanskrit, और बहुत सारी ऐसी बुक्स हैं जो कि संस्कृत में लिखी गई हैं, और बहुत सारी प्राकृतिक language used by ordinary people, मतलब उस टाइम पे उनको जो भी लैंग्वेज आती थी उस लैंग्वेज में वो बुक्स लिखी गई हैं, और तमिल लैंग्वेज में भी देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, हमें पता चलता है ऐसी मैन्युस्क्रिप्ट बुक्स हैं जो उस टाइम पर लिखी गई थी, पाम लीफ होती थी उसके द्वारा, उसके ऊपर, और वो बुक्स हमें मिली, ठीक है, और वो हाथों से लिखी गई थी। अब वो बुक्स हमें मिली तो हमने उनको क्या क्या प्रिजर्व किया, कहाँ पर? मंदिरों में और म्यूजियम्स में, ठीक है। बहुत सारी ऐसी मैन्युस्क्रिप्ट थी जो कि डिस्ट्रॉय हो चुकी थी इंसेक्ट्स द्वारा, इंसेक्ट ने उन्हें खा लिया था, ख़त्म कर दिया था, नष्ट हो गई थी, और हमने कई ऐसी मैन्युस्क्रिप्ट यानी कई ऐसी बुक्स जो है बचा के रखी, ठीक है। और उन वो बुक्स किस टॉपिक पर थी? वो थी राजा महाराजाओं की ज़िंदगी के बारे में, वो थी खेल कूद कहानियों के बारे में, दवाइयों के बारे में, साइंस के बारे में, तो इन सब चीज़ों के बारे में थी, ठीक है। तो अब आगे चलते हैं।
अब आता है इंस्क्रिप्शन। मैन्युस्क्रिप्ट मैंने आपको बताया कि लीम पाम लीव्स के ऊपर हाथों से लिखी गई चीजें थी, आपने पिक्चर भी देखी। अब इंस्क्रिप्शन की बात करते हैं। इंस्क्रिप्शन का मतलब होता है कि जिन्होंने भी उस टाइम, उस ड्यूरेशन में पत्थरों के ऊपर, स्टोन्स के ऊपर, मेटल्स के ऊपर लिखा हो। मतलब उस टाइम ऐसा नहीं था कि पाम लीव्स शुरुआत हो गई थी, पहले लोग क्या करते थे, पत्थरों पे चित्र बनाते थे टेढ़े मेढ़े, या कुछ ना कुछ अल्फाबेट्स, लेटर्स बनाते थे, लिखते थे, ठीक है। तो उनको इंस्क्रिप्शन कहा गया है। यहाँ पर लिखा है these were writing on relatively hard surface such as stone और मेटल, समटाइम्स किंग। अब यहाँ पर क्या होता था, ये इंस्क्रिप्शंस क्यों लिखेगा, क्योंकि कई बार क्या होता था, जब एक राज्य, एक राज्य जब दूसरे राज्य को जीतता था, मतलब जो लड़ाइयाँ होती थी, जब वो वॉर होते थे, जब वो दूसरे के लैंड को जीतना चाहते थे, तो वो विक्ट्री होती थी किसी भी राजा की, तो वो अपनी कहानियां लिखवा देते थे पत्थरों पे, दीवारों पे, ताकि वो मिट ना जाए, खत्म ना हो जाए और आने वाली जनरेशन उन कहानियों को पढ़े। तो राजा महाराजा भी उन कहानियों को लिख देते थे। तो kings got their orders inscribed so that people could see, read and obey them. There are other kind of inscriptions as well where men and women including kings and queens recorded what they did. तो वो, वो एज ए रिकॉर्ड रखते थे अपने पास कि उन्होंने अपनी जिंदगी में क्या-क्या चीजें करी, ठीक है। तो यही सब था इंस्क्रिप्शन का। आप यहाँ पर इस फोटो देख सकते हो। अब आगे चलते हैं। There were many other things that were made and used in the past. और ऐसी बहुत सारी चीज़ें थीं जो कि बनाई गई थी पास्ट में हमारे। Those who study these objects are called archaeologist. आप इन सब चीज़ों को जो पढ़ने की होती है, जो उनको रिसर्च करता है, उनको हम आर्कियोलॉजिस्ट कह, कहते हैं, ठीक है। और वो कौन-कौन सी चीज़ों को फाइंड करते हैं, कौन-कौन सी चीज़ों पे काम करते हैं, जैसे कि स्टोन्स हो गए, मेटल्स हो गए, ईंटें हो गई, पेंटिंग्स हो गई, इन सब चीज़ों को एक्सप्लेन करते हैं, पढ़ते हैं, डीपली रिसर्च करते हैं उनके ऊपर, ठीक है। या फिर ऐसे बहुत सारे बर्तन हो जाते हैं, पॉट्स हो जाते हैं, ऑर्नामेंट्स, क्वाइंस, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हो वेपन्स हो गए, टूल्स हो गए, स्टोन, ब्रिक्स, पेंटिंग्स, स्कल्पचर, बहुत सारी चीज़ें, मतलब इन सब की, उन सब की रिसर्च, बोन हो गई, या फिर जानवर जब मारे जाते हैं उस टाइम ऐसे ऐसे जानवर थे जो कि आज के टाइम में नहीं हो गए, विलुप्त हो गए हैं बहुत सारे ऐसे, तो उनकी बोन्स मिलती हैं, ऐसी कहीं मिट्टी मिलती है, कोई मेटल मिलता है, तो इन सब चीज़ों की रिसर्च कौन करता है, आर्कियोलॉजिस्ट करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर एक और, archaeologist also look for bones. यहाँ पर मैंने बताया बोन्स के बारे में, जैसे animals, birds and fish, to find what people ate in the past, मतलब ऐसे लोग, वो लोग क्या खाते थे उस टाइम इतिहास में, ठीक है, और वो कैसे सर्वाइव करते थे इतने लंबे समय तक। Plants remain survive for more rarely, और बहुत सारे ऐसे प्लांट्स, पेड़ पौधे वो अभी तक भी हैं या तब नहीं थे, या तब थे वो अब नहीं हैं, तो इन सब चीज़ों की रिसर्च कौन करते हैं, आर्कियोलॉजिस्ट। ये पॉट्स हो गए, मेटल्स हो गए, आप देख सकते हो। तो यहाँ पर सिंपल सी बात की, और जब ये सारी चीज़ें कहीं से मिलती हैं, मतलब यहाँ पर अगर हिंदी में पढ़ा जाए तो इतिहासकार अर्थात अतीत का अध्ययन करने वाले विद्वान, मतलब जो पास्ट की रिसर्च करते हैं, उन सब के जो नॉलेजेबल जो साइंटिस्ट होते हैं, ठीक है, शिलालेखाओं, पांडुलिपियों या और पुरातत्व से मिली जानकारी को, मतलब इन सब चीज़ों की जो जानकारी हमें मिलती है उनको क्या कहा जाता है, सोर्स कहा जाता है। सोर्स शब्द का उपयोग करते हैं, ठीक है। अब आगे चलते हैं।
अब यहाँ पर एक और जो स्टार्टिंग मैंने बताया था कि इस बुक का नाम आर पास्ट है, मतलब एस लगा हुआ है आगे, क्या एक ही इतिहास था या बहुत सारे इतिहास थे? तो सिंपल सी बात है, यहाँ पर एक इतिहास नहीं था, बहुत सारा इतिहास था। क्योंकि देखो अगर मैं बात करूँ सैंतालीस सौ साल पहले की, तो उस टाइम पर लोग जब रह रहे होंगे, ठीक है, अब यहाँ पर मैंने सैंतालीस साल की पहले की बात करते हैं या दस हज़ार साल पहले या पचास हज़ार साल पहले, जितने भी साल पहले की बात करते हैं, उस टाइम जब कुछ भी नहीं था, मतलब क्रॉप्स ग्रो नहीं हुई थी, ना राइस की खेती हुई थी, ना वीट ग्रो हुआ था, ठीक है, या फिर लोग नहीं जानते थे कि कौन से फ्रूट्स खाने हैं, कौन से पेड़ पौधे की चीज़ें खानी है, ठीक है, लोगों को नहीं पता था, यानी कि उन लोगों की ज़िंदगी बहुत अलग थी, ठीक है। उन्होंने धीरे धीरे रिसर्च करी, या फिर अगर चलो उनको छोड़ो, हम खुद से कनेक्ट करते हैं। हम लोग कई बार अपने पापा से या दादा से ये बोलते हैं कि आपके टाइम पीरियड में ये चीज़ें नहीं थी और आज के टाइम में ये चीज़ें हैं, मतलब पास्ट चेंज हुआ ना ये, क्योंकि आज जो हमारा प्रेजेंट है ना वो कहीं ना कहीं आने वाली जनरेशन के लिए ये पास्ट होगा, ठीक है। तो आप ये देखो कि पास्ट एक नहीं है, हमारे लिए हमारे दादा का पास्ट अलग था, फिर दादा के लिए पापा का पास्ट अलग था, पापा का अलग हुआ, हमारा अलग हुआ, और आने वाली जनरेशन के लिए हमारा पास्ट अलग हुआ। तो कितने पास्ट हुए? दादा का, पापा का, हमारा, और फिर आने वाली जनरेशन का प्रेजेंट। तो पास्ट ऑब्वियसली अलग अलग होता है, ठीक है। तो अब वो पास्ट यहाँ पर कैसे एक्सप्लेन किया? वो पास्ट एक्सप्लेन किया है कि हमें अलग अलग जिंदगी के बारे में पता चला है। जैसे राजा महाराजाओं की जिंदगी थी, उनके बारे में एक अलग पास्ट तैयार है, ठीक है, इतिहास एक अलग इतिहास है। या फिर जो हंटर्स थे, ठीक है, उनकी एक अलग ज़िंदगी है। मर्चेंट्स थे, जो व्यापारी थे, उनकी एक अलग ज़िंदगी की कहानियाँ हैं, ठीक है। तो हर एक चीज़ के बारे में यहाँ पर अलग अलग एक्सप्लेन किया, क्योंकि यहाँ पर डिफरेंट ग्रुप ऑफ पीपल्स थे, पीपल थे, ठीक है, उनकी एक अलग अलग कहानी यहाँ पर लिखी गई, अलग अलग इतिहास लिखा हुआ है। अब today most people living in the Andaman island and get their own food. अब यहाँ पर अगर टुडे, यहाँ पे उन्होंने आज से कंपेयर किया है, अब आज से उन्होंने कैसे कंपेयर किया, इन्होंने कहा है कि अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में लोग जो लोग रहते हैं वो अपने खाने पीने का, रहने का इंतजाम खुद करते हैं, ठीक है। लेकिन हम लोग जो मेन लैंड पर जो एक आम आदमी या फिर जो नॉर्मल पीपल है वो यहाँ पर रहता है और वो एक सप्लाईज यानी कि जो वीट, राइस, फूड, फ्रूट्स, इन सब चीज़ों को खाते हैं और हम खाते हैं। हम आइलैंड्स पे रहने वाले लोगों की नहीं पता कि ज़िंदगी कैसी होती है। तो इन्होंने बस कंपेयर किया, तो इसलिए दोनों का जो स्टोरी है, दोनों की जो पास्ट है वो अलग अलग हो गया, ठीक है। इस तरह से उन्होंने मतलब एक्सप्लेन किया। यहाँ पर लिखा है beside there is another kind of difference, we know a great deal about kings and battles they fought because they kept records of their victories. अब यहाँ पर इन्होंने इसके अलावा ये बताया कि जैसे किंग्स हो गए, किंग क्वींस हो गए, ये लोग क्या वॉर करते थे, अपनी विक्ट्रीज को लिखते थे। लेकिन ऐसी बहुत सारी हिस्ट्री है, ऐसा बहुत सारा इतिहास है जो हमें नहीं पता है, क्योंकि वो एक्चुअली लिखा ही नहीं गया है। क्योंकि अब मान लो उस टाइम नहीं लोगों को पता था कैसे लिखना है, क्या पढ़ना है, कैसे बोलना है, क्या कौन से वर्ड्स यूज करने हैं, ठीक है। तो वो लोग अपना जैसे भी होते थे अपना बेस्ट देते थे चीज़ें सीखने के लिए।
लेकिन उनको ये नहीं पता था कि हम इन सब चीज़ों को एज अ रिकॉर्ड रखें ताकि आने वाली जनरेशन देखे, ठीक है, या फिर लोगों को पता चले। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आज तक हमें नहीं पता है कि लोगों ने क्रॉप्स कैसे ग्रो करी हैं, ठीक है, वो सारी चीज़ें कैसे हुई हैं, वो उन्होंने रहना कैसे शुरू किया है, उन्होंने पेड़ पौधों की जानकारी कैसे ली है, तो वो चीज़ें नहीं एज अ रिकॉर्ड रखी गई हैं। तो बहुत सारी चीज़ें मिसिंग हैं आज भी। ऐसा ऐसा बहुत सारा इतिहास है जो कि आज भी लोगों को नहीं पता है। अब आप यहाँ पर देखो कि यहाँ पर बताया गया है कि ये जो पत्थरों पे लिखी हुई चीज़ें होती हैं, इन सबको एक स्टूडेंट है, एक स्कॉलर है, वो कैसे पढ़ सकता है, कैसे समझ सकता है। तो यहाँ पर बताया गया है कि ये हो सकता है एक प्रोसेस होती है जिसको कहा जाता है डिसिफरमेंट, ठीक है। ये एक प्रोसेस होती है जो एक स्टूडेंट को सीखनी होती है, उसके थ्रू वो इन चीज़ों को पढ़ सकता है, जान सकता है, इन वर्ड्स को जान सकता है, ठीक है। तो यही था आज के अपने इस वीडियो में। यहाँ पर मैंने आपको बताया किसके बारे में, मर्चेंट्स के बारे में, किंग एंड क्वींस के बारे में, रिकॉर्ड कैसे रखते थे, वो विक्ट्रीज करते थे, ठीक है, या जो हंटर्स थे वो कहाँ रहते थे। तो ये सब चीज़ें आप आज आपने पढ़ी, ठीक है। अब इसके बाद मैं बात करता हूँ कि एक ऐसा सरप्राइज जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग बताया, इस वीडियो के एंड में वेट कर रहा है, वो सर, वो सरप्राइज आपके लिए बस यही है कि हमारे चैनल यानी कि आपका भाई, आपका भाई आपको एक रिवॉर्ड दे रहा है, बस उसके बदले में आपके भाई को क्या चाहिए, इस चैनल को प्लीज़ अपना सपोर्ट और प्यार दो। यहाँ पर आपको एक मिलेगी वन रिस्ट वॉच, ठीक है, एक फास्ट ट्रैक की रिस्ट वॉच आपको मिलेगी, जिसमें आपको सिर्फ तीन चीज़ें करनी है गाइस। सब्सक्राइब करना है हमारे चैनल को, कमेंट करना है और वीडियो को लाइक करना है, ठीक है। तो बस वन के सब्सक्राइबर है और इसकी लास्ट डेट है एक जनवरी 2022। बस गाइस हमें आपसे बस यही चाहिए कि आप हमारे चैनल को अपना प्यार दो और सपोर्ट दो, ठीक है गाइस। और हम आपको उसके बदले में कुछ ना कुछ रिवॉर्ड और गिफ्ट देंगे, जो कि फास्ट ट्रैक की एक रिस्ट वॉच है, किसी भी सब्सक्राइबर को हमारे दी जाएगी। बस हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो और अपना प्यार दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and bye bye, have a good day.